बारिश की बूंदें भले ही छोटी हो, लेकिन उसका लगातार बरसना बड़ी बड़ी नदियों का बहाव बन जाता है। वैसे ही हमारे छोटे छोटे प्रयास भी जिंदगी में बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं Kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। और आज का राशिफल यानी कि 1 नवंबर के इस विशेष एपिसोड में, साथ ही आपको बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 1 नवंबर 2021 को सोमवार है। कल 2 नवंबर को धनतेरस होगी और उसका विशेष मुहूर्त और धनतेरस को अपनी राशि के अनुसार क्या खरीदना चाहिए ताकि भाग्यशाली हो, ये हमने अलग एपिसोड 2 बनाए हैं, आप उसको देख करके लाभ उठा सकते हैं। आज के विशेष उपाय में धनतेरस से दीपावली तक किए जाने वाले 3 उपाय इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा जो कि विशेष है। संवत 2078 का कार्तिक कृष्ण पक्ष चल रहा है। आज एकादशी है, दोपहर को एक बजकर के इक्कीस मिनट तक, उसके बाद में द्वादशी तिथि आरंभ हो जाएगी। आज पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र है, दोपहर बारह बजकर के बावन मिनट तक, उसके बाद में उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। आज चंद्रमा सिंह राशि में रहेंगे शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट तक, उसके बाद में कन्या राशि में प्रवेश हो जाएगा। अब बात करते हैं राहु काल की। प्रातः सात बजकर के तीस मिनट से लगा करके नौ बजे तक राहु काल रहेगा और राहु काल में ऐसी मान्यताएं होती है कि कोई नया शुभ कार्य नहीं किया जाता है। शुभ चौगड़े मुहूर्त की बात करें तो सारे शुभ कार्य, सारे नए शुभ कार्य इस समय काल में किए जा सकते हैं और यह समय काल है छह बजकर के पचास मिनट से सात बजकर के तीस मिनट तक प्रातः, दोपहर तीन बजकर के पचास मिनट से छह बजकर के पचास मिनट तक। यात्रा मुहूर्त, आज दक्षिण दिशा में यात्रा करना शुभ है। वहीं पूर्व दिशा और आग्नेय दिशा, साउथ ईस्ट दिशा में दिशा शूल लगा रहेगा। ऐसी स्थिति में इन दिशाओं में यात्रा करने से बचना चाहिए, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा आवश्यक होने पर दूध पी करके, दूध का उपयोग करके यात्रा का आरंभ किया जा सकता है। अब बात करते हैं आज के शुभ ग्रह योगों की। आज सूर्योदय कल्याण कुंडली में आश्रय योग, संख्या पास योग, सस महापुरुष योग, सुनफा योग, सम योग, वेशी योग, महाभाग्य योग, नीच भंग राजयोग का साथ मिलेगा। आपके पास में जो अपनी कुंडली है उसमें बहुत सारे योग हो सकते हैं, शुभ योग भी हो सकते हैं, अशुभ योग भी हो सकते हैं। और यदि अशुभ योग है तो उसका बचाव, उसका उपाय करना चाहिए। और यदि शुभ योग है तो उसके बारे में आपके पास जानकारी होनी चाहिए कि उन शुभ ग्रहों से संबंधित, उन शुभ योगों से संबंधित ग्रहों की दशा कब आने वाली है, ताकि आपको उसका फायदा मिले। हम अनायासी अचानक से हमको सुख सुविधाएं मिलने लगती है, हमारे सारे काम होने लगते हैं और हम अपने आप को भाग्यशाली समझते हैं, जबकि हमको मालूम नहीं है कि ये समय कितने महीने तक, कितने वर्ष तक चलेगा। और यदि आपको ऐसा पता चल जाए तो आप उस पूरे समय काल का फायदा उठा सकते हैं। यही फायदा है राजयोग की कुंडली का या राजयोग से संबंधित जानकारी का। जब भी आपको जिज्ञासा हो राजयोगों के बारे में, स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं वहां पर संपर्क करिए। घर पर बैठे हुए आपको अपनी राजयोग की कुंडली डिटेल्स मिल सकती है। आइए अब बात करते हैं कवच निर्माण की, क्योंकि यह समय काल विशेष है। 2 नवंबर से लगा करके 4 नवंबर की संपूर्ण रात्रि तक, अर्थात धनतेरस से लगा करके दीपावली की रात्रि तक हम निरंतर आपके लिए कवच का निर्माण करेंगे। वैसे तो समस्या या कामना पूर्ति के लिए अलग-अलग कवच का निर्माण किया जाता है। जो आप स्क्रीन पर दिए हुए नंबर्स देख रहे हैं उस पर संपर्क करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारी टीम के पंडितगण आपकी पूरी पूरी सहायता करेंगे। वैसे वर्तमान समय को देखते हुए आपको कुछ कवच के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ, जैसे विवाह बाधा निवारण के लिए शिवगौरी कवच। बहुत बार अधिक उम्र होने के बावजूद भी विवाह नहीं होने से मानसिक परेशानी बढ़ने लगती है। ऐसे में विवाह संबंधी समस्याओं के लिए शिवगौरी कवच धारण करना शुभ रहता है। और जिनके दाम्पत्य जीवन में भी कुछ समस्याएं हैं उनको भी शिवगौरी कवच उतना ही फायदेमंद होगा, अर्थात आपके दाम्पत्य सुख में भी राहत मिल सकती है। अब बात करते हैं शिक्षा के लिए सरस्वती कवच की। प्राय बच्चे पढ़ने में आनाकानी करते ही हैं, क्योंकि पढ़ने से ज़्यादा उनको खेलकूद में, टीवी में या मोबाइल देखने में, मोबाइल में गेम खेलने में मजा आता है। लेकिन कई बार बच्चा स्टडी तो करता है, दिन रात करता है, लेकिन याद उसे कुछ भी नहीं रहता या बहुत जल्दी भूल जाता है, फिर वो परेशान होने लगता है। इन दोनों ही स्थितियों में बच्चे को सरस्वती कवच धारण करवाना एक सही उपाय है। और जो बच्चे बड़े हैं, अर्थात कॉलेज में पढ़ रहे हैं, कोई कंपटीशन का एग्जाम देने वाले हैं, तो उनके लिए अष्टविनायक कवच बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। अष्टलक्ष्मी कवच, जब लक्ष्मी जी को संपूर्णता से अपने जीवन में समाहित करने की बात आती है तो वहां स्वतः ही अष्टलक्ष्मी की बात आ जाती है। अष्टलक्ष्मी अर्थात धन लक्ष्मी, यश लक्ष्मी, आयु लक्ष्मी, वाहन लक्ष्मी, स्थिर लक्ष्मी, ग्रह लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी और भवन लक्ष्मी। यदि आप भी लक्ष्मी प्राप्ति का प्रयास तो बहुत करते हैं, लेकिन कुछ न कुछ कमी, असंतुष्टि रह ही जाती है या निरंतर बनी रहती है, तो आपको अष्टलक्ष्मी कवच धारण करके अपने जीवन को संपूर्ण ऐश्वर्यमय बनाने का प्रयास करना चाहिए। आइए अब बात करते हैं धन कुबेर कवच की। लक्ष्मी जी और नवग्रह की कृपा से लक्ष्मी जी तो प्राप्त हो जाती है। शास्त्रों में लक्ष्मी साधना के साथ साथ कुबेर की पूजा का भी वर्णन है। कुबेर लक्ष्मी द्वारा प्रदत्त धन वैभव को अनंत काल तक संरक्षित रखते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि जिस प्रकार जल, वायु और अग्नि आदि के देवता होते हैं, उसी प्रकार धन, धान्य, वैभव और यश के अधिष्ठाता देव कुबेर देव हैं। इसलिए आप कुबेर कवच धारण करके अपनी सुख सुविधाओं को, वैभव को, समृद्धि को अपनी पीढ़ियों के लिए संजो सकते हैं। अब बात करते हैं नवग्रह दोष निवारण कवच की। प्रत्येक मनुष्य, हमारे में से प्रत्येक मनुष्य किसी न किसी ग्रह में, किसी न किसी राशि में जन्म लेता है तथा उसका स्वभाव और व्यवहार उसी ग्रह के स्वभाव के अनुसार प्रभावित रहता है। यदि ग्रह व्यक्ति के अनुकूल है तो वे मनुष्य को सुख और सौभाग्य प्रदान करते हैं, परंतु यदि ग्रहों के प्रभाव अनिष्टकारी हैं तो वे मनुष्य के दुर्भाग्य के भंवर में घेर लेते हैं, जिससे कि व्यक्ति बहुत प्रकार की समस्याएं, बाधाओं से त्रस्त हो जाता है, दुखी हो जाता है। नवग्रह दोष निवारण कवच के प्रभाव से शीघ्र ही विभिन्न ग्रहों के दोषों से राहत प्राप्त की जा सकती है, अर्थात नियंत्रण प्राप्त किया जा सकता है। हमेशा याद रखिए कि बीता हुआ कल बदला नहीं जा सकता, लेकिन आने वाला कल हमेशा हमारे हाथ में होता है। इसलिए सही समय पर सही फैसला हमारा जीवन बदल सकता है। एक सही परामर्श आपका भाग्य बदल सकता है, यह बात सही है। आइए अब आरंभ करें आज का राशिफल 1 नवंबर 2021 के लिए, और आरंभ कर रहा हूं मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि से फिफ्थ हाउस में चंद्रमा मौजूद है। आज शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट तक, उसके बाद में अगली राशि कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे। राशि से फिफ्थ हाउस में चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार शेम तारा कल्याणकारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में 23 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% पॉजिटिव, 33% की वीकनेस है। लेकिन यही चंद्रमा शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट के बाद में बहुत शानदार रिजल्ट देगा और 100 में से 100% पॉजिटिव हो जाएगा। ऐसी स्थिति में आज शाम तक आपको मेंटली कुछ कंफ्यूजन, इल्यूजन, अनस्टेबिलिटी, वेवरिंग थॉट या कश्मकश दुविधा का सामना करना पड़ेगा। मन में अशांति रहेगी, कोई भी काम करने में मन नहीं लगेगा। चाहे यहां पर फेस्टिवल टाइम पीरियड है, फिर भी आप एक प्रकार से आराम पसंद बन जाएंगे या सोच विचार में समय व्यतीत करेंगे। हो सकता है जो एजेड लोग हों या जो आयु वाले लोग हों, उनको गैस्ट्रिक ट्रबल या एसिडिटी से संबंधित, ऑर्थराइटिस से संबंधित ज्यादा प्रॉब्लम, ज्यादा परेशानी देखनी पड़े। राशि से फिफ्थ हाउस के चरण में जब भी वो इन्वेस्टमेंट से बचना चाहिए। संतान के साथ में आर्ग्यूमेंट करने में सिर्फ और सिर्फ आपको नाराजगी या फिर ये बोल सकते हैं चिंता ही घेरेगी। बुरी आसक्ति या किसी के बुलाए जाने पर मोह जाल में आकर के दुर्भावनावश किसी से मिलने नहीं जाएं, अन्यथा प्रॉब्लम के शिकार हो जाएंगे, साजिश के शिकार हो सकते हैं और फिर अपमान की स्थिति आ जाएगी। यात्रा करने वाले लोगों को सोच समझ करके यात्रा करने की सलाह दे रहा हूं, क्योंकि फिजूल खर्ची सामने है। यात्रा में पैसा ज्यादा लग जाएगा, लेकिन यात्रा का उद्देश्य भी पूरा नहीं होगा। जो बिजनेसमैन लोग हैं उनको सोच समझ करके काम करने की जरूरत है, अपना कंसंट्रेशन ढूंढने की जरूरत है और व्यस्तता को आपने समझदारी से इस्तेमाल करना है। स्टूडेंट के लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, यह ध्यान रखना है। आज का लकी कलर है येलो और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें वृषभ राशि की। आपकी राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा सुखदायक नहीं माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का सात और अष्टक वर्ग में तीस डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% नेगेटिव और 33% ही बचाव के साधन मिलेंगे। तो ऐसी स्थिति में शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट तक स्थितियां नेगेटिव ज्यादा हैं। हैरेस करने वाली, परेशान करने वाली, अपमानित करने वाली स्थितियां ज्यादा होंगी। विवाद आपको ज्यादा देखने को मिलेंगे, छोटी-छोटी बात का बतंगड़ बन सकता है और जो लोग बहुत सेंसिटिव पोस्ट पर हैं उनको तो बहुत ज्यादा सेफ साइड में रहना चाहिए। और जिन लोगों का काम धंधे का, कामकाज का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है उन लोगों को सोच समझ करके डीलिंग करनी चाहिए, अन्यथा लापरवाही में कोई उनको बहुत बड़ा लॉस या पेपर लॉस हो सकता है।
जो लोग वृद्ध हैं, छाती या पेट में दर्द की शिकायत कर सकते हैं, बेचैनी या घबराहट की शिकायत कर सकते हैं और आज आपको असुविधाएं ज्यादा देखने को मिल सकती है। ऐसी स्थिति में ये ध्यान रखना जरूरी है कि ये समय टेम्परेरी है। शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट के बाद में आप रिलैक्स होने वाले हैं। उसके बाद में यदि कामकाज आप करेंगे, चाहे आप शॉप चलाते हैं, शोरूम चलाते हैं, तो उसके बाद में स्थितियां आपके फेवर में होती नजर आएंगी। आपका कामकाज बढ़ेगा, फाइनेंशियली भी सेटिस्फेक्शन बढ़ेगा, लेकिन इन्वेस्टमेंट उस समय भी नहीं करना है, ये ध्यान रखिएगा। आज का लकी कलर है क्रीम और आज का लकी नंबर है नंबर एट। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा बहुत ज्यादा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार मित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में तीस डॉट, ये हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव है। लेकिन पॉजिटिव कब तक है? सिर्फ शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट तक। उसके बाद में यही चंद्रमा सिक्सटी सेवन परसेंट आपको बचाव के साधन देगा, थर्टी थ्री परसेंट नेगेटिव हो जाएगा। तो दोपहर तक स्थितियां फेवरेबल है। आपको शॉपिंग हो सकता है करने को मिले, कोई ना कोई गिफ्ट आपको मिल सकता है, हेल्थ आपकी बहुत अच्छी रहेगी और साथ ही साथ जो लोग बिजनेसमैन लोग हैं उन्हें फाइनेंशियल गेन की स्थिति या ये बोल सकते हैं उनका वॉल्यूम ज़्यादा बढ़ जाने से उनकी इनकम ज़्यादा होगी। और जो लोग जॉब वाले हैं उनको भी कुछ न कुछ संसाधन मिलेंगे, चाहे वो एक्स्ट्रा इनकम के तौर पर आपको शिफ्ट मिल जाए, जॉब वर्क मिल जाए और या कोई ओवर टाइम मिल जाए। आपके कॉम्पिटिटर्स पर, विरोधी आपके हैं, उन पर आप बहुत अच्छे ढंग से कंट्रोल करेंगे। और साथ ही साथ राशि से थर्ड हाउस का चंद्रमा इन्वेस्टमेंट के लिए, इन्वेस्टमेंट को इनकैश करने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। अपने सर्कल का लाभ उठाने के लिए, दूसरों की सहायता करने के लिए भी आप अपने सर्कल का, फ्रेंड्स का साथ मांग सकते हैं या उनका साथ आपको मिल सकता है। सब प्रकार से आज आपके मन में शांति रहेगी, लेकिन वो शांति सिर्फ और सिर्फ शाम के वक्त तक ही है। शाम के बाद में अशांति वाली स्थिति हो सकती है, इसलिए मेंटली प्रिपेयर रहना है, अपने आप को कंट्रोल में रखना है। आज का लकी कलर है रेड और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट देने वाला माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार विपत तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में थर्टी थ्री डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 50% पॉजिटिव 50% वीक बना देगा और यही चंद्रमा शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट के बाद में बहुत पॉजिटिव हो जाएगा। अर्थात हर हालत में ये चंद्रमा 67% पॉजिटिव 33% वीकनेस रहेगी और वीकनेस आ रही है नक्षत्र तारा सिद्धांत के कारण। राशि से सेकंड हाउस का चंद्रमा सर दर्द, आंखों से संबंधित कोई इंफेक्शन, दांतों का दर्द या जबड़े का दर्द, सर्वाइकल से संबंधित प्रॉब्लम, सब मिलाकर के जिसको माथा बोलते हैं, सर बोलते हैं, मुंह बोलते हैं, उसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम आपको दिखाई दे सकती है या सहन करनी पड़ सकती है। राशि से सेकेंड हाउस का चंद्रमा आज के दिन स्थितियां थोड़ी मिक्स रिजल्ट वाली है, इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, लेकिन कहीं से जो रुका हुआ पैसा है वो आ सकता है। कहीं से आप पैसा मांगना चाहते हैं, आपको हेल्प की जरूरत है, वो पैसा भी आपको मिल सकता है। लेकिन एक चीज यहाँ पर यह ध्यान रखनी है कि अपने ऑफिस में, अपने जो भी शोरूम में या बिजनेस हाउसेज में आपको महिलाओं से, कन्याओं से बात करते समय बहुत शांति या बहुत सावधानी रखनी पड़ेगी, अन्यथा अपमानित हो सकते हैं। आज के दिन बिना बात के भी लोगों से विवाद हो सकते हैं, उनसे बचने की सलाह दे रहा हूं। अर्थात यहां पर अपना कंसंट्रेशन, अपनी लिमिट, ये सब कुछ आपको ध्यान रखनी है। हाउसवाइफ के लिए आज का दिन सोच समझ करके चलने का दिन है। शाम के बाद में स्थितियां बेटर है, ये बोल सकते हैं। सारे दिन आपको अपने ऊपर कंट्रोल रखना है। शाम के बाद में स्थितियां ऐसी है कि आप अपने मन की बात बोल सकते हैं, जीवन साथी को बोल सकते हैं, पेरेंट्स को बोल सकते हैं या ससुराल वालों को बोल सकते हैं। आज का लकी कलर है ब्लू और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि भाव में फर्स्ट हाउस में ही चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा बहुत शानदार माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से भी संपत्ति तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 38 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 100% पॉजिटिव बनाता है। शाम के वक्त छह बजकर के अड़तीस मिनट पे यही चंद्रमा अगली राशि में कन्या राशि में चले जाएंगे, तब 100% नहीं रहेंगे, अतः 75% पॉजिटिव 25% की वीकनेस आ जाएगी, क्योंकि वहां पर वो चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देंगे। लेकिन जब तक चंद्रमा सिंह राशि में है वहां तक तो आपको इनकम से संबंधित, अपने कामकाज से संबंधित या बड़े बुजुर्गों के साथ में सक्सेस मिलेगी, आपके संपर्क सूत्र बढ़ेंगे। जो भी आप अपनी इनकम को, काम काज को, डीलिंग को आगे बढ़ाना चाहते हैं, जो आपके काम पेंडिंग है उनको आगे बढ़ाना चाहते हैं, उसमें आपको सपोर्ट मिलेगा, हेल्प मिलेगी। और जो कुछ सीखना चाहते हैं, चाहे आप अपने आप को अपग्रेड करने के लिए सीखें, चाहे स्टूडेंट है उस नाते सीखें, या फिर अपनी इनकम को आगे बढ़ाने के लिए, इनकम को और ज़्यादा बेटर करने के लिए कुछ सीख सकते हैं, उसके लिए भी आज का दिन अच्छा है। नई नई टेक्नोलॉजी हमेशा आती रहती है और उसके लिए अपने आप को रेडी रखना ही चाहिए। उसके साथ में आप अगर आप आगे बढ़ेंगे तो आप दूसरों से ज़्यादा कमा पाएंगे। और जो लोग जनता के बीच में जाकर के काम करते हैं या उनका कामकाज ही ऐसा है कि उनको लोगों के बीच में जाना पड़ता है, तो उन लोगों को आज जन व्यवहार में सफलता मिलेगी। जो लोग लिटरेचर के शौकीन हैं उन लोगों को वैसा साहित्य मिल जाएगा या वैसे लोग मिल जाएंगे। लेकिन आज हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी, सुख की, आनंद की स्थिति ज़्यादा है, दाम्पत्य सुख, सांसारिक सुख ये आपको बहुत बेहतरीन मिलेंगे। और साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं या इन्वेस्टमेंट को इनकैश भी कर सकते हैं, लेकिन शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट से पहले पहले तक। हाउसवाइफ के लिए स्थितियां बहुत बेहतरीन है। तो जो वृद्ध जन है उनको भी इस समय बहुत एप्रिसिएशन मिलने वाला है या बहुत सुख और आनंद मिलने वाला है, फ्रेंड सर्कल आने वाला है, या कोई न कोई आपके परिवारजन में से आकर के आपको कहीं के बिजी रखेगा और जो आपकी यादें हैं, प्रीवियस यादें हैं, उनको वापस रिवाइव कर देंगे। आज का लकी कलर है ऑरेंज और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार मित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में बीस डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% आपका बचाव करेंगे, लेकिन 33% फिर भी आपको नेगेटिविटी को फेस करना ही पड़ेगा।
तो राशि से ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा हेल्थ प्रॉब्लम करता है, मेंटली अपसेट करता है या डिप्रेस कर देता है। मेंटली और फिजिकली आदमी बहुत परेशान होता है। अपने कामकाज में भी वो फाइनेंशियल लॉस या ऑब्स्टिकल्स या फिर कोई न कोई ऐसी स्थिति को देखता है जिससे काम आगे नहीं बढ़ पाते हैं और बहुत छोटी-छोटी बातों से उसका काम अटक जाता है, फाइनेंशियली लॉस की स्थिति आ जाती है। बहुत ज़्यादा खर्च करना पड़ता है और कई बार कमिटमेंट फेल हो जाने से मानहानि तक की स्थिति आ जाती है। घर परिवार वालों के साथ में भी स्थितियां सही नहीं होती है और आदमी मन मर्जी के अनुसार व्यवहार करना चाहता है, जो कि उसको नेगेटिव साइड में ज़्यादा ले जाते हैं। दिखावे के लिए खर्च या व्यर्थ का भ्रमण उस व्यक्ति का एक प्रकार से बजट खराब कर सकता है। और यूं भी इस समय जब आर्थिक मंदी का दौर है, आपको बहुत सोच समझ करके चलना चाहिए। आज का लकी कलर है ग्रे कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि से इलेवंथ हाउस में लाभ भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा बहुत शुभ माना जाता है और यही चंद्रमा आज शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट पे जब कन्या राशि में चले जाएंगे, राशि से ट्वेल्थ हाउस में चले जाएंगे, तब यही चंद्रमा नेगेटिव हो जाएंगे, लेकिन वहां तक तो बहुत पॉजिटिव है। नक्षत्र तारा इस सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में थर्टी टू डॉट, इस कॉम्बिनेशन में ये चंद्रमा सिक्सटी सेवन परसेंट पॉजिटिव है। राशि से इलेवंथ हाउस का चंद्रमा इन्वेस्टमेंट में लाभ देगा, आपके जॉब या प्रोफेशन में स्थिति को स्मूथ बनाएगा, कंफर्टेबल बनाएगा, लाभदायक स्थिति बनाएगा। और जिन लोगों का कामकाजी नकद का है उनको फाइनेंशियल गेन के मौके ज़्यादा मिलेंगे। कोई विवाद है, कोई प्रॉब्लम है, उसमें आप जीत सकते हैं। और जो लिक्विड का काम करते हैं उन लोगों को ज़्यादा फायदा मिल सकता है। अपने परिवारजनों से, फ्रेंड सर्कल में से आपको मिलना हो सकता है या बहुत समय के बाद में कोई लोग मिल सकते हैं। सुखों में वृद्धि होगी, घर का माहौल बहुत अच्छा रहेगा और कहीं न कहीं यात्रा का प्लान बन सकता है और वो प्लानिंग भी सक्सेसफुल रहेगी। आज का लकी कलर है मैरून और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में अर्थात आपके प्रोफेशन भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा बहुत ज्यादा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से भी सेम तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी फोर डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना देता है। और आज शाम को जब चंद्रमा चेंज होंगे, अगली राशि में जाएंगे कन्या राशि में, तब भी ये चंद्रमा सेम ही रहेंगे, हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव ही रहेंगे। तो राशि से टेंथ हाउस का चंद्रमा जो आपकी कामना है, जो आपकी इच्छा है, उसके पूरे होने के लिए रास्ते बनाते हैं। आपको अपने कामकाज में मेहनत में सफलता मिलती है। आपके कैरियर में, व्यापार में, हर सेक्टर में, चाहे आप कोई भी सेक्टर में काम करते हो, चाहे आप सेल्फ प्रोफेशनल हैं, तब भी आपकी स्थितियां बहुत अच्छी होंगी। हेल्थ अच्छी, बहुत अच्छे लोगों के, गुणवान लोगों के बीच में आप संपर्क सूत्र में आएंगे या उनके सर्कल में आएंगे। राशि से टेंथ हाउस का चंद्रमा धार्मिक या तीर्थ यात्रा का लाभ भी देता है या ऐसी प्लानिंग बन सकती है। धार्मिक कार्यों पर आपका खर्च ज्यादा हो सकता है। आज का लकी कलर है ब्राउन और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें धनु राशि की।
आपकी राशि से नाइन्थ हाउस में भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। लेकिन आज शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट से ये चंद्रमा अगले चार पांच दिन तक बहुत बेहतरीन रहेंगे। अर्थात 5 नवंबर 2021 की रात को नौ बजकर के तीन मिनट तक ये चंद्रमा कंटिन्यू आपके लिए पॉजिटिव बनने वाले हैं आज शाम छह बजकर अड़तीस मिनट से। तो आप टाइम नोट कर सकते हैं और इस टाइम पीरियड का फायदा आप उठा सकते हैं कोई डील के लिए, ट्रैवलिंग के लिए, कोई इनको इन्वेस्टमेंट के लिए, शॉर्ट टर्म गेन के लिए। राशि से नाइन्थ हाउस का चंद्रमा जब भी आएगा, जो लोग जॉब वाले हैं वो अपने कलीग के साथ में या सीनियर लोगों के साथ में कोई न कोई विवाद में, कोई न कोई प्रॉब्लम में उलझेंगे और फिर सम्मान खोने का डर सताएगा या नौकरी जाने का डर सताएगा। जो लोग यात्रा करना चाहते हैं उनको असुविधा के लिए या फिर ये बोल सकते हैं लॉस के लिए भी रेडी रहना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ट्रैवलिंग अच्छी नहीं मानी जाती है। इन्वेस्टमेंट में ज़्यादातर यहाँ पर लॉस ही मिलता है और जो लोग बिजनेसमैन हैं उनको बहुत बड़ी डील के लिए थोड़ा सा वेट करना चाहिए। शाम के बाद में यदि आप मीटिंग फिक्स कर देंगे तो आपके लिए बेहतरीन है। या जो भी बिजनेसमैन है, जो भी शोरूम वाले हैं, दुकान वाले हैं, शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट के बाद में बेहतरीन कमाई करेंगे। ज़्यादा व्यस्तता हो जाएगी, ज़्यादा भीड़ हो जाएगी आपकी दुकान पर और आपका वॉल्यूम बढ़ जाएगा। आज का लकी कलर है पिंक और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन। आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है। शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट पर यही चंद्रमा जब भाग्य भाव में आ जाएंगे तब स्थितियां कुछ सामान्य हो जाएंगी। हालांकि मिक्स रिजल्ट ही मिलेगा लेकिन नेगेटिव रिजल्ट तो नहीं मिलेगा। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वृद्ध तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में 32 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% नेगेटिव और 33% ही बचाव के साधन मिलेंगे। राशि से एट्थ हाउस में आया हुआ चंद्रमा रूखा व्यवहार देता है, कोई न कोई हेल्थ प्रॉब्लम या झगड़ा हो जाता है, अनहोनी घटनाएं या अनहोनी विपत्तियां आ जाती है, व्यर्थ के विवाद व्यक्ति को परेशान कर देते हैं और या फिर व्यक्ति को कहीं न कहीं बैक में या हिप बोन जॉइंट्स में चोट लग सकती है, वो कहीं फिसल सकता है, ऐसी स्थितियां आ जाती है। जिन लोगों को खाने पीने का शौक है उन लोगों को प्रॉब्लम ज़्यादा आ सकती है, चाहे वो डायरिया की वजह से हो सकता है या डाइजेशन सिस्टम बिगड़ने की वजह से हो सकता है। अर्थात राशि से एट्थ हाउस का चंद्रमा और 67% नेगेटिव चंद्रमा अनिष्ट की आशंका को ज़्यादा जन्म देता है। जितना ज़्यादा आप अवेयर रहेंगे, सावधान रहेंगे, अपने आपके कदम सोच समझ करके रखेंगे, उतना ज़्यादा आप बच पाएंगे। ऐसी स्थिति में अपनी खुद की रखवाली आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी। आज का लकी कलर है डार्क ग्रे और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से सेवंथ हाउस में दाम्पत्य सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है, लेकिन ये चंद्रमा शुभ शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट तक ही है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वृद्ध तारा का सात और अष्टक वर्ग में 21 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% पॉजिटिव, 33% की नेगेटिविटी देंगे।
शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट से यही चंद्रमा 67 परसेंट नेगेटिव, थर्टी परसेंट ही पॉजिटिव रह पाएंगे या बचाव के साधन मिल पाएंगे। तो ऐसी स्थिति में शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट तक आपको gain, appreciation, success, achievement and progress के योग हैं। जो आप इन्वेस्टमेंट करेंगे उसमें फायदा है, इन्वेस्टमेंट को इनकैश करने में फायदा है। वाहन का सुख, अच्छा नेम फेम, मेंटली बहुत ज़्यादा प्रसन्नता, या ये बोल सकते हैं कोई बहुत बड़ा व्यावसायिक लाभ आपको मिल सकता है और जो भी मार्केट के बड़े लोग हैं उन पर आप अपना बहुत अच्छा प्रभाव डाल सकते हैं। आज खाने पीने में अच्छी स्थिति रहेगी, अर्थात जो आपको पसंद है वही सब कुछ होगा और या फिर कोई पार्टी में जाने का मौका मिल सकता है। जो यात्रा करना चाहते हैं उनके लिए यात्रा सुखदायक है। सब मिला करके आज का दिन आपके प्रसन्नता भरा दिन है, सक्सेस वाला दिन है, या ये बोल सकते हैं आपकी मेहनत रंग लाएगी। आज का लकी कलर है पर्पल और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार साधक तारा का सात शुभ है और अष्टक वर्ग में 23 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 100% पॉजिटिव है। शाम को छह बजकर के अड़तीस मिनट से ये भी चंद्रमा सेम ही रहेगा, 100% पॉजिटिव ही रहेगा। तो ऐसी स्थिति में राशि से सिक्स्थ हाउस में चंद्रमा इनकम के साधन बनते हैं, अर्थात कहीं न कहीं से गेन के लिए आपको कोई लोग अप्रोच करेंगे या आपको कहीं न कहीं से आइडिया मिल जाएगा, उससे आप गेन करेंगे, रिसोर्सेज डेवलप कर सकते हैं, आपको यश मिलेगा। और जो यंगस्टर्स हैं वो अट्रैक्शन में आकर के दोस्ती कमाएंगे या दोस्ती करेंगे। आपके विरोधी, आपके कंपटीटर्स या जो भी आप आपको परेशान करते हैं, आप उनके खिलाफ बहुत अच्छी योजना बना सकते हैं और उनको घुटनों पर ला सकते हैं। हेल्थ आपकी बहुत अच्छी रहेगी और आज यश और आनंद की स्थिति अच्छी है, अर्थात आज सांसारिक सुख, दाम्पत्य सुख, बहुत अच्छा माहौल घर का आपको सुखी रखेगा। सब मिला करके आपकी डीलिंग में, इन्वेस्टमेंट में या इन्वेस्टमेंट को इनकैश करने में, फ्यूचर ट्रेडिंग में आज की स्थितियां बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। हाउसवाइफ के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है, तो स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। आज का लकी कलर है ऑलिव ग्रीन और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। धनतेरस और दीपावली को किए जाने वाले तीन विशेष उपाय कौन से हैं? सबसे पहला उपाय, धनतेरस को बड़हल, इस पीले रंग के फल को बहुत सी जगहों पर खड़ल बरल भी कहा जाता है, ये खरीद कर ले आए। इन दिनों यदि यह फल उपलब्ध न हो तो यह पहले से भी खरीद करके रखा जा सकता है। धनतेरस को ही इस फल को चाकू से चीर करके उसमें थोड़ी सी चांदी दबा दें। दीपावली की रात्रि से पहले किसी सुनार से इस चांदी को पिटवा करके अपनी अनामिका या कनिष्ठ का अंगुली के नाप का छल्ला बना दें। इससे कच्चे दूध और गंगा जल से धो करके दीपावली को होने वाली अपनी पूजा में रख दें। लक्ष्मी जी, गणेश जी या कुबेर जी की पूजा के साथ साथ इस छल्ले की भी यथा श्रद्धा अनुसार पूजा अर्चना करें। इसे धूप दीप दिखा करके उसी समय धारण कर लें।
और इसके बाद में प्रत्येक पूर्णिमा को इसे गंगाजल, तुलसी और कच्चे दूध मिश्रित जल से धोकर के धारण वापस करते रहें। यदि खड़ल बड़ल का फल ना उपलब्ध हो तो चांदी को किसी केले के पेड़ के तने में दबा सकते हैं और केले के पेड़ को दीपावली की प्रातः तक पानी से सींचते रहें। दीपावली की साय में चांदी निकाल करके ये छल्ले बना सकते हैं किसी सुनार से छल्ला तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, अन्यथा बाद में भी छल्ला बना करके कार्तिक पूर्णिमा को पूजा करके पहन सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरे उपाय की। यह उपाय धन त्रयोदशी से पांच दिन आगे तक किया जाता है और इसमें रात्रि को ही यह मंत्र जपा जाता है। जो यह उपाय करना चाहे उन्हें चाहिए कि वह स्नान करके शुद्ध वस्त्र धारण करके सामने अगरबत्ती और धूप जला करके उत्तर की तरफ मुंह करके लाल रंग के आसन पर बैठें और नीचे अर्थात जो मंत्र अब मैं बोल रहा हूं उस मंत्र की जितनी भी यथाशक्ति मालाएं हो सके, जितना ज्यादा बैठ सकते हैं उतना यह मंत्र जाप करना है। मंत्र है ओम सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्वित मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशय। ये दुर्गा सप्तशती का मंत्र है। दारिद्र्य विनाशय के लिए या कर्ज मुक्ति के लिए, संसाधनों की प्राप्ति के लिए, सुख शांति समृद्धि के लिए बहुत ज्यादा शुभ माना जाता है। जब पांचवें दिन रात्रि को जाप पूरा हो जाए तब प्रातःकाल आपको कमल गट्टे की माला से या कमल गट्टे की माला को तोड़ करके या अलग से कमल गट्टा आप ले सकते हैं। घी के साथ में 108 आहुतियां आपको इस मंत्र की देनी है। ऐसा करने पर मान्यताएं हैं कि जीवन में भौतिक दृष्टि से कोई अभाव नहीं रहता है। आपको भी यह प्रयास जरूर करके देखना चाहिए। अब बात करते हैं एक और उपाय की। उपाय नंबर तीन, दीपावली की रात्रि लक्ष्मी के उपायों, प्रयोगों, अनुष्ठानों के लिए सर्वविदित है, सबको मालूम है, हर किसी को मालूम है। आपके समय और भाव वाली कठिनाई को देख करके छोटे-छोटे प्रयोगों को ही मैं हमेशा बल देता हूं। यह प्रयोग विशेष तौर पर पदार्थ तंत्र पर ही आधारित है। प्रत्येक पदार्थ में कुछ न कुछ गुण धर्म समाये होते हैं। ऐसे ही लक्ष्मी को रिझाने वाले एक छोटे से उपाय को आपको भी अपना करके देखना चाहिए। आपको चांदी की छोटी सी ढक्कन वाली डिब्बी लेनी है। यदि चांदी की संभव नहीं हो तो कोई और धातु की ले लें, लेकिन प्लास्टिक की नहीं लेनी है। इसमें ऊपर तक नागकेसर भर देना है और फिर उसके बाद में उसमें शहद डालना है। तो नागकेसर के अंदर शहद ऑब्जर्व करता चला जाएगा और जब शहद भी ऊपर तक आ जाए तब उस डिब्बी को बंद कर दें। दीपावली की रात्रि को ही पूजा करके या अगले दिन जब भी ऑफिस जाएं या जब भी तिजोरी में रखना हो, गल्लक में रखना हो, कैश बॉक्स में रखना हो, रख देना है। फिर अगली दीपावली तक ऐसे ही रहने देना है और फिर नई डिब्बी बना करके या पुरानी डिब्बी को धो करके भी वापस इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपने पिछली दीपावली पर ऐसा किया है तो इस दीपावली को वापस उसको नया बनाना है, अर्थात पुरानी नागकेसर निकाल करके, शहद को निकाल करके फेंक देना है। उस डिब्बी को धो करके वापस नई नागकेसर, नया शहद भर करके दीपावली में पूजा करके वापस कैश बॉक्स या जहां पैसे रखते हैं, गहने रखते हैं, वहां पर रखना है। ये लक्ष्मी आकर्षण के लिए, लक्ष्मी वशीकरण के लिए एक बेहतरीन उपाय है। तो ये था आज का विशेष एपिसोड धनतेरस आने ही वाली है। धनतेरस पे आपको क्या करना चाहिए, अपनी राशि के अनुसार क्या खरीदना चाहिए, क्या विशेष मुहूर्त है, ये हमने विशेष रूप से दो एपिसोड अलग-अलग बनाए धनतेरस पर, वो आपको इसी चैनल पर उपलब्ध होंगे। उनको देख करके आप अपने लिए व्यवस्था कर सकते हैं, प्लानिंग कर सकते हैं। ये एपिसोड आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बतलाएं। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करें। माता लक्ष्मी, देवाधिदेव गणपति और देवताओं के कोषाध्यक्ष कुबेर आपकी सदैव रक्षा करें, आपकी कामनाओं को पूर्णता दें। बहुत बहुत धन्यवाद।